स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर, मैं हूं दीपेंद्र। आज की इस वीडियो में हम discuss करेंगे पंप के बारे में कि पंप क्या होता है। ये इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसका यूज़ ही बहुत ज़्यादा है। छोटी से लेकर बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में, रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ में, वाटर मूवमेंट में और केमिकल प्रोसेसिंग में, जहां हमें लार्ज वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड को मैनेज करना होता है, वहां हम पंप का यूज़ करते हैं। और पंप कितने टाइप्स के होते हैं यह भी हम वीडियो में discuss करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पंप एक मैकेनिकल डिवाइस है जो मैकेनिकल एनर्जी को हाइड्रोलिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। दूसरे शब्दों में कहें तो पंप एक ऐसा मैकेनिकल डिवाइस है जो फ्लूइड या स्लरी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का कार्य करता है और मैकेनिकल एनर्जी को हाइड्रोलिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अब हम पंप के टाइप्स के बारे में बात कर लेते हैं कि कितने टाइप्स के हमारे पंप होते हैं। पंप मुख्यतः टू टाइप्स के होते हैं। Number one positive displacement pump और नंबर टू है हमारा Non Positive Displacement Pump, जिसको डायनामिक पंप भी कहा जाता है। Positive Displacement Pump और Non Positive Displacement Pump की कैटेगरी के अंदर भी कई प्रकार के पंप आते हैं। सबसे पहले हम Positive Displacement Pump के बारे में discuss कर लेते हैं। Positive Displacement Pump यह दो टाइप्स के होते हैं, rotary pump और नंबर दो है reciprocating pump. सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Positive Displacement Pump कैसे काम करता है और क्यों इसे Positive Displacement Pump कहा जाता है। इसको हम एक फिगर से भी समझ सकते हैं। हमने फिगर में reciprocating pump को दिखाया गया है। यह एक तरह का Positive Displacement Pump है। Positive Displacement Pump कैसे काम करता है इसको हम समझ लेते हैं। यह हमारा सिलेंडर रहता है जिसमें piston to and fro motion करता है, जिसमें हमारा पिस्टन आगे और पीछे दोनों डायरेक्शन में मूव करता है। यह हमारा सक्शन पाइप रहता है और यह हमारा डिस्चार्ज पाइप रहता है और यह दोनों पाइप में नॉन रिटर्न वाल्व लगे रहते हैं। जब हमारा पिस्टन आगे की तरफ मूव करता है तो एक तरह का वैक्यूम क्रिएट होता है, जिसके कारण सक्शन पाइप की एनआरवी ओपन हो जाती है। जो आपने इंजेक्शन देखा होगा, जब आप इंजेक्शन को पुल करते हैं तो वहाँ भी एक प्रकार का वैक्यूम क्रिएट होता है, जिसके कारण हमारा लिक्विड इंजेक्शन में एंटर करना शुरू कर जाता है। सेम यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर काम करता है। जब पिस्टन आगे की तरफ मूव करता है तो यहाँ जो सक्शन पाइप में एनआरवी लगा रहता है वह ओपन हो जाता है और फ्लूइड चैम्बर में एंटर कर जाता है। जब हमारा पिस्टन पीछे की तरफ मूव करता है तो सक्शन लाइन का एनआरवी बंद हो जाता है और डिस्चार्ज एनआरवी ओपन हो जाता है और हमारा फ्लूइड हाई प्रेशर में पंप हो जाता है डिस्चार्ज पाइप से। और यह प्रोसेस बार-बार चलता रहता है और फ्लूइड हाई प्रेशर से ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाता है। और इसको पॉजिटिव इसलिए कहा जाता है क्योंकि जितना भी फ्लूइड यहाँ से डिस्चार्ज होता है वह वापस सिलेंडर में नहीं आता है, यानी कि जितना भी फ्लूइड एक बार चला गया वह वापस चैम्बर में नहीं आता है। और यह एक पॉजिटिव वे में लिक्विड को आगे भेजने का कार्य करता है और लिक्विड वापस नहीं आता है। और डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक लिक्विड को भेजना। पंप की मदद से जो हमारा लिक्विड मूव करता है वह वापस सिलेंडर में नहीं आता है, इसलिए इसे Positive Displacement Pump कहा जाता है। Positive Displacement Pump का पहला टाइप है reciprocating Pump. यह भी तीन टाइप्स के होते हैं, Piston Pump, नंबर दो है Plunger Pump और नंबर तीन आता है Diaphragm Pump. सबसे पहले हम पिस्टन टाइप reciprocating Pump को डिटेल में समझ लेते हैं। पिस्टन टाइप, इसमें सिलेंडर रहता है जो कि नॉन कोरोसिव टाइप का बना होता है, जिसे स्टील या कास्ट आयरन के मटेरियल का बनाया जाता है। इसमें piston piston rod connecting rod के थ्रू क्रैंक से जुड़ा रहता है। इसमें नीचे सक्शन पाइप लगा रहता है जिसमें एक प्रकार का नॉन रिटर्न वाल्व लगा रहता है और ऊपर की साइड में भी डिस्चार्ज लाइन में नॉन रिटर्न वाल्व लगा रहता है और सिलेंडर में पिस्टन आगे पीछे मूव करता है। जब हमारा पिस्टन आगे की तरफ मूव करता है तो चैम्बर में वैक्यूम क्रिएट होता है, तो सक्शन लाइन की एनआरबी ओपन हो जाती है और लिक्विड अंदर आ जाता है। और जब पिस्टन पीछे की तरफ मूव करता है तो डिस्चार्ज लाइन की एनआरबी ओपन हो जाती है और फ्लूइड हाई प्रेशर से ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाता है। और इसी तरह से पिस्टन आगे पीछे मूव करता रहता है और लिक्विड हाई प्रेशर से ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाता है और मैकेनिकल एनर्जी हाइड्रोलिक एनर्जी में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाती है। यह तो हमने reciprocating Pump के वर्किंग के बारे में समझ लिया। अब हम इसके एडवांटेजेस और एप्लीकेशन के बारे में भी बात कर लेते हैं। इस वीडियो का 200 लाइक का टारगेट है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
जहाँ हमें रिपीटेबल और एक्यूरेट मैकेनिकल ऑपरेशन चाहिए होता है, वहाँ हम Reciprocating Pump का यूज़ करते हैं। अगर हम Centrifugal Pump से इसका कंपेयर करें तो Centrifugal Pump का फ्लो फ्लक्चुएट करता है जब हमारा पंप रन कर रहा होता है, जबकि Reciprocating Pump का फ्लो कम या ज़्यादा नहीं होता है, यह स्टडी और अनचेंजिंग फ्लो रेट देता है। Reciprocating Pump को हाई और लो प्रेशर दोनों में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसका मेंटेनेंस कॉस्ट और इनिशियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहता है। Reciprocating Pump का एफिशिएंसी अन्य सभी पंप से ज़्यादा रहता है, इसका एफिशिएंसी 90% से अधिक होता है। नंबर टू आता है Plunger Pump. Piston Pump और Plunger Pump दोनों का कंस्ट्रक्शन सेम ही रहता है। यहाँ पर पिस्टन की जगह प्लंजर लगा रहता है, जो कि पिस्टन से साइज में बड़ा रहता है। Plunger Pump को piston Pump से कंपेयर करें तो piston Pump में सील रहता है, वो पिस्टन से अटैच रहता है और जब भी हमारा पिस्टन मूव करता है तो हमारा साथ साथ सील भी मूव करता है। पिस्टन का सील हाई प्रेशर में डैमेज हो जाता है और पिस्टन के टूटने का भी खतरा बढ़ जाता है। जबकि जो Plunger Pump रहता है उसमें जो हमारा सील रहता है वो स्टेशनरी रहता है, यानी कि वो प्लंजर के साथ में मूव नहीं करता है और ये साइज में भी बड़ा होता है और इसका स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होने के कारण यह हाई प्रेशर में टूटता नहीं है। इसलिए हम Plunger Pump को हाई प्रेशर के लिए यूज़ करते हैं। Reciprocating Pump को हम हैंड पंप के एग्जाम्पल से भी आसानी से समझ सकते हैं। इसमें यह हमारा पिस्टन रहता है और यह हमारा रॉड रहता है। यहाँ भी सक्शन और डिलीवरी लाइन में नॉन रिटर्न वाल्व लगे रहते हैं। जब हम नल को चलाते हैं तब हमारा पिस्टन ऊपर की तरफ मूव करता है, तो यहाँ एक प्रकार का वैक्यूम क्रिएट होता है, जिसके कारण सक्शन वाल्व ओपन हो जाता है और पानी अंदर आ जाता है। और जब हमारा पिस्टन नीचे की तरफ मूव करता है तब सक्शन वाल्व बंद हो जाता है और डिस्चार्ज वाल्व खुल जाता है और पानी बाहर आने लगता है। नंबर थर्ड आता है Diaphragm Pump. Positive displacement pump में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला पंप है, क्योंकि यह बहुत सारे फ्लूइड को हैंडल कर सकता है, जैसे फ्लेमेबल, टॉक्सिक, एब्रेसिव और कोरोसिव फ्लूइड। इसको मेम्ब्रेन पंप भी कहा जाता है। इसमें जो हमारा डायफ्राम रहता है वो रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है। डायफ्राम थर्मोप्लास्टिक या रबड़ का बना रहता है। Diaphragm Pump बहुत ज़्यादा विस्कस फ्लूइड को हैंडल कर सकता है और इसकी एफिशिएंसी भी 97% तक रहती है।
यह भी कई टाइप्स के होते हैं, पर हम जो बात करेंगे वह एयर ऑपरेटेड Diaphragm pump है। क्यों इसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है? Positive Displacement Pump की कैटेगरी में। एयर ऑपरेटेड Diaphragm pump में सील ऑयल और लुब्रिकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है और जो हमारा डायफ्राम होता है वो एयर से मूवमेंट करता है। अब समझ लेते हैं एयर ऑपरेटेड Diaphragm pump के बारे में, जिसे aod pump भी कहा जाता है। इसके अंदर दोनों साइड में डायफ्राम लगा रहता है। इसके बीच में एयर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लगा रहता है। इसमें किसी प्रकार की मैकेनिकल सोर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि यह एयर से ऑपरेट होता है। जब एयर इनलेट करती है तब एक साइड के डायफ्राम को प्रेस करती है और दूसरे साइड में वैक्यूम क्रिएट हो जाता है। इसमें चारों साइड में सक्शन और डिस्चार्ज लाइन में एनआरबी वाल्व लगे रहते हैं। जब वैक्यूम क्रिएट होता है तब हमारा नॉन रिटर्न वाल्व खुल जाता है और लिक्विड चैम्बर में आ जाता है। जब डायफ्राम एयर से दूसरी साइड में पुश होता है तो यहाँ डिस्चार्ज एनआरबी ओपन हो जाती है और लिक्विड डिलीवर हो जाता है। नंबर टू आता है rotary pump. यह भी तीन टाइप्स के होते हैं, gear pump, vane pump and screw pump. सबसे पहले हम gear pump के बारे में discuss कर लेते हैं। इसमें गियर के मैसिंग से फ्लूइड को पंप किया जाता है। इसमें एक गियर ड्रिवन शाफ्ट से कनेक्टेड रहता है, जबकि दूसरा गियर फ्री रहता है, जैसा कि आपको फिगर में दिखाया गया है। फ्री गियर अपोजिट डायरेक्शन में मूव करता है और दोनों गियर के माध्यम से मैस में रहते हैं। जब एक गियर घूमना स्टार्ट करता है तो दूसरा गियर भी अपोजिट डायरेक्शन में घूमना स्टार्ट कर देता है, जैसा कि फिगर में दिखाया गया है। यहाँ बर्नौली थ्योरम अप्लाई होती है, जिसके अकॉर्डिंग अगर वेलोसिटी ज़्यादा रहती है तो वहाँ प्रेशर कम रहता है। गियर हाई वेलोसिटी से रोटेट होता है और यहाँ पर लो प्रेशर जोन क्रिएट होता है, यानी कि यहाँ पर वैक्यूम क्रिएट होता है। यहाँ पर लिक्विड इनलेट करता है और गियर के मैसिंग से निकलता हुआ डिलीवर हो जाता है। Gear pump का यूज़ हाई विस्कस फ्लूइड को हैंडल करने के लिए किया जाता है, जैसे प्लास्टिक, पेंट ऑयल, सोप इत्यादि। Gear pump का use low pressure hydraulic system में किया जाता है। नंबर टू आता है screw pump. Screw pump और gear pump दोनों का वर्किंग सेम ही रहता है, जैसा कि नेम से ही क्लियर है। Screw pump, screw pump में स्क्रू का यूज़ किया जाता है लिक्विड को डिस्चार्ज करने के लिए। इसमें भी एक स्क्रू ड्रिवन शाफ्ट से कनेक्टेड रहता है, जबकि दूसरा स्क्रू फ्री मूवमेंट करता है। जहां हमें हाई फ्लो रेट का रिक्वायरमेंट होता है वहां हम screw pump का यूज़ करते हैं। थर्ड आता है हमारा vane Pump. जहां हमें एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर हाई प्रेशर से फ्लूइड को भेजना होता है वहां हम vane Pump का यूज़ करते हैं। Vane Pump को हाइड्रोलिक पंप की तरह यूज़ किया जाता है। Vane Pump का यूज़ ऑटोमोबाइल में पावर स्टीयरिंग में किया जाता है। एयर कंडीशन में भी vane Pump का यूज़ देखने को मिल जाता है।
अब हम पंप की वर्किंग को समझ लेते हैं। इसकी आउटर बॉडी को केसिंग बोलते हैं, जिसका फिगर हमने दिखाया हुआ है। बीच वाले पोर्शन जो कि डिस्क के आकार का दिख रहा है, इसको रोटर बोलते हैं। रोटर की शाफ्ट किसी मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल सोर्स से कनेक्टेड रहती है। रोटर्स में बेन लगे रहते हैं। जैसे ही रोटर घूमता है और बेन भी घूमने लगता है। रोटर की हाई स्पीड के कारण यहाँ लो प्रेशर क्रिएट होता है और वैक्यूम की वजह से फ्लूइड अंदर इनलेट हो जाता है और इसको हाई प्रेशर से डिलीवर कर देता है डिस्चार्ज पोर्ट से। अभी हमने जो discuss किया वो Positive Displacement Pump था कि ये कैसे काम करता है और ये कितने टाइप्स के होते हैं। तो फ्रेंड्स, आगे आने वाली नई वीडियो में हम पंप के सभी टाइप्स को अलग-अलग वीडियो में discuss करेंगे कि ये कैसे काम करता है और उसके पार्ट्स के बारे में भी हम जानेंगे। इस वीडियो में हम पंप के ओवरव्यू को समझ रहे हैं कि ये कैसे काम करता है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं Non Positive Displacement Pump के बारे में। ये भी टू टाइप्स के होते हैं। नंबर वन है Centrifugal Pump और नंबर टू आता है हमारा axial pump. Centrifugal pump, Centrifugal pump सभी इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला पंप है। Centrifugal pump centrifugal force के कारण मैकेनिकल एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट करता है। सेंट्रीफ्यूगल एक्शन के कारण यहाँ प्रेशर ट्रांसफ़र होता है, इसलिए इसे Centrifugal Pump बोलते हैं। अब हम समझ लेते हैं कि कैसे ये काम करता है। ये जो आपको फिगर में दिख रहा है ये केसिंग है। केसिंग भी टू टाइप्स की होती हैं। नंबर वन वॉल्यूट केसिंग और नंबर टू आता है सर्कुलर केसिंग। ये जो आपको फिगर में दिख रहा है यह वॉल्यूट टाइप की केसिंग है। सर्कुलर केसिंग में वेन्स लगे रहते हैं जिसे डिफ्यूजर भी बोलते हैं। केसिंग का क्या काम होता है इसको हम समझ लेते हैं। केसिंग फ्लूइड की काइनेटिक एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट करता है। यह जो आपको राउंड शेप का पार्ट दिख रहा है यह इम्पेलर होता है जिसके अंदर सीरीज ऑफ ब्लेड्स लगे रहते हैं। इम्पेलर का मेन काम होता है जब ये रोटेट करता है तब ये फ्लूइड की एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है और फिर केसिंग काइनेटिक एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है और फिर हमारा फ्लूइड हाई प्रेशर पर ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाता है। आप फिगर में देख पा रहे होंगे ये हमारी सक्शन पाइप रहती है और ये हमारा डिलीवरी पाइप रहती है। सक्शन लाइन में स्टेनर लगा रहता है जो कि फ्लूइड से कचरा रिमूव करने का कार्य करता है और ये पंप को फ्रेश फ्लूइड को भेजता है। ये हमारा इम्पेलर रहता है और ये हमारा इम्पेलर की आई रहती है। जब हम मोटर को ऑपरेट करते हैं तब हमारा शाफ्ट घूमना स्टार्ट हो जाती है।
बर्नौली थ्योरम के अनुसार जब हमारी हाई स्पीड रहती है तब वहाँ हमारा लो प्रेशर जोन क्रिएट होता है, यानी कि यहाँ पार्शियल वैक्यूम क्रिएट होता है और आई लिक्विड को सक करना स्टार्ट कर देती है। जब शाफ्ट घूमती है तब इम्पेलर भी घूमता है, तब हमारा लिक्विड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण सेंटर से बाहर की तरफ मूव करना शुरू कर देता है और केसिंग काइनेटिक एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। जब भी हम पंप को स्टार्ट करते हैं तब हम इनलेट वाल्व को ओपन रखते हैं और डिस्चार्ज वाल्व को क्लोज रखते हैं। यह बहुत ध्यान में देने वाली बात है। सक्शन और डिस्चार्ज लाइन में प्रेशर गेज दिए रहते हैं। अब हम इम्पेलर के ब्लेड के डिजाइन के बारे में भी समझ लेते हैं। इम्पेलर के ब्लेड भी कई प्रकार के होते हैं, फॉरवर्ड ब्लेड, बैकवर्ड ब्लेड और रेडियल ब्लेड। बैकवर्ड ब्लेड का एफिशिएंसी फॉरवर्ड और रेडियल ब्लेड से ज़्यादा रहता है, इसलिए बैकवर्ड ब्लेड का पंप में ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और इम्पेलर की बात करें तो इम्पेलर भी टू टाइप्स के होते हैं, ओपन इम्पेलर और दूसरा आता है हमारा क्लोज इम्पेलर। ओपन इम्पेलर में भी टू टाइप्स आते हैं, सेमी ओपन और फुल्ली ओपन। सेमी ओपन में ब्लेड के पीछे प्लेट लगा रहता है, जबकि फुल्ली ओपन में इस तरह से कास्टिंग किया जाता है कि सिर्फ आपको ब्लेड ही नज़र आएगा। और नंबर टू आता है क्लोज इम्पेलर। यह पूरी तरह से कवर्ड रहता है। यह आपको सिर्फ टॉप से देखने से ही समझ में आएगा कि ये हमारा क्लोज टाइप का इम्पेलर है। Non positive displacement pump की कैटेगरी में दूसरा टाइप्स आता है axial pump. Axial pump में जो सक्शन रहता है वह इम्पेलर के पैरेलल में होता है। Axial pump में फ्लूइड इनलेट और आउटलेट दोनों ही इम्पेलर के पैरेलल डायरेक्शन में होते हैं। पंप के इम्पेलर में तीन से चार ब्लेड लगे रहते हैं। पंप के ब्लेड को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि पंप फ्लूइड को एक्सियली डिस्चार्ज करता है, जो कि इम्पेलर के पैरेलल डायरेक्शन में रहता है। पैरेलल अलाइनमेंट होने के कारण जब हम फ्लूइड को पंप करते हैं तब इम्पेलर के ब्लेड पर बहुत ही कम प्रेशर क्रिएट हो पाता है। Axial pump को हाई फ्लो रेट और लो प्रेशर एप्लीकेशन में यूज़ किया जाता है।
अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।